और आज का दिन बहुत खास है आज कारगिल विजय दिवस है 21 साल पहले आज के ही दिन कारगिल के युद्ध में हमारी सेना ने भारत की जीत का जण्डा फैराया था चाथियों कारगिल का युद्ध जिन परिस्थित्यों में हुआ था वो भारत कभी नहीं भूल सकता पाकिस्तान ने बड़े-बड़े मन्सुवे पाल कर भारत की भूमी हत्याने और अपने यहां चल रहे आंत्रिक कलह से द्यान भठकाने को लेकर दूसा हस किया था भारत तब पाकिस्तान से अच्छे समन्तों के लिए प्रयास रथ था लेकिन कहा जाता है न बैरू अकारन सब काहूं सव जो कर हित अनहित ताहूं सव यानि दूस्थ का स्वभाव ही होता है हर किसी से बीना वजह दुश्मनी करना ऐसे स्वभाव के लोग जो हित करता है उसका भी नुकसान ही सोचते हैं इसलिए भारत की मित्रता के जवाब में पाकिस्तान द्वारा पीट में छुरा धौपने की कोशिश हुई थी लेकिन उसके बाद भारत की वीर सेना ने जो पराकरम दिखाया भारत ने अपनी जो ताकत दिखाई उसे पूरी दुनिया ने देखा आप कल्पना कर सकते हैं उंचे पहड़ों पर बैठा हुआ दुश्मन और नीचे से लड़ रही हमारी सेना ये हमारे वीर जवान लेकिन जीत पहार की उचाई की नहीं भारत की सेनाओं के उचे होंसले और सच्ची विरता की हुई साथियों उस समय मुझे भी करगिल जाने और हमारे जवानों की वीरता के दर्शन का सोभागे मिला वो दिन मेरे जीवन के सबसे अनमोल क्षणों में से एक है मैं देख रहा हूँ कि आज देश भर में लोग करगिल विजे को याद कर रहे हैं सोचल मिडिया वर एक हैस्टेग करेज इन करगिल के साथ लोग अपने वीरों को नमन कर रहे हैं जो शहीद हुए हैं उन्हें सरद्धांज ली दे रहे हैं मैं आज सभी देश भाशियों की तरफ से हमारे इन वीर जवानों के साथ साथ उन वीर माताओं को भी नमन करता हूँ जिन्होंने माभारती के सच्चे सपुतों को जन्म दिया मेरा देश के नवजवानों से आगरह है कि आज दिन भर कारगिल विजे से जुड़े हमारे जाबाजों की कहानिया वीर माताओं के त्याग के बारे में एक दूसरे को बताएं शेयर करें मैं साथ हुआ आपसे एक आगरह करता हूँ आज एक वेबसाइट है www.galantryawards.gov.in आप उसको जरूर विजिट करें वहाँ आपको हमारे वीर पराक्रम योद्धाओं के बारे में उनके पराक्रम के बारे में बहुत सारी जानकारिया प्राप्त होगी और वो जानकारिया जब आप अपने साथियों के साथ चर्चा करेंगे उनके लिए भी प्रेणा का कारण बनेगी आप जरूर इस वेबसाइट को विजिट कीजिए और मैं तो कहूँगा बार-बार कीजिए साथियों कारण बनेगी यूद्ध के समय अटल जी ने लाल किले से जो कहा था वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगीख है अटल जी ने तब देश को गांधी जी के एक मंत्र की याद दिलाई थी बात्मा गांधी का मंत्र था कि यदि किसी को कभी कोई दुविदा हो कि उसे क्या करना क्या न करना तो उसे भारत के सबसे गरीब और असहाय व्यक्ति के बारे में सोचना चाहिए उसे ये सोचना चाहिए कि जो वो करने जा रहा है उससे उस व्यक्ति की भलाई होगी या नहीं होगी गांधी जी के इस विचार से आगे बढ़कर अटल जी ने कहा था कि करगिल युद्ध ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है ये मंत्र था कोई महत्वपूर्ण निर्णे लेने से पहले हम ये सोचें कि क्या हमारा ये कदम उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पाहडियों में अपने प्राणों की आहूति दी थी आईए अटल जी की आवाज में ही उनकी इस भावना को हम सुने समझे और समय की मांग है कि उसे स्विकार करें हम सभी को याद है कि कांदी जी ने हमें एक मंत्र दिया था उन्होंने कहा था कि जी कोई जिविदा हो कि तुमें क्या करना है तो तुम भारत के उस सभसे असहाई विर्थ के बारे में सोचो और स्वेम से पूछो कि क्या तुम जो करने जा रहे हो से उस विक्ति की भलाई होगी कारगल ने हमें दूसरा मंत्र दिया है कोई महत्वपूर रिल्वे लेने से पहले हम ये सोचें कि क्या हमारा ये कदम उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पहाड़ियों में अपने प्राणों की याहुती गी थी साथियों युद्ध की परिस्थिती में हम जो बात कहते हैं करते हैं उसका सीमा पर डटे सैनिक के मनोबल पर उसके परिवार के मनोबल पर बहुत गहरा असर पड़ता है ये बात हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए और इसलिए हमारा आचार, हमारा विहवार, हमारी वानी, हमारे बयान, हमारी मर्यादा, हमारे लक्ष, सभी कसोटी में ये जरूर रहना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं, कह रहे हैं, उससे सैनिकों का मनोबल बढ़े, उनका सम्मान बढ़े, राष्ट्र सर्वोपरी का मंत्र लिए एक ताके सुत्र में बंदे देश्वासी हमारे सैनिकों की ताकत को कई हजार गुना बढ़ा देते हैं हमारी यहां तो कहा गया ने संगे शक्ति कलो युगे कभी कभी हम इस बाद को समझे बिना सोशल मीडिया पर ऐसी चीजों को बढ़ावा दे देते हैं जो हमारे देश का बहुत नुक्षान करती है कभी कभी जिग्यासावत फौरवर करते रहते हैं पता है गलत है यह करते रहते हैं आजकल युद्ध केवल सिमाव पर ही नहीं लड़े जाते हैं देश में भी कई मोर्चों पर एक साथ लड़ा जाता है और हर एक देशवासी को उसमें अपनी भूमी का तय करनी होती है हमें भी अपनी भूमी का देश की सीमा पर दूरगम परिस्तितियों में लड़ रहे सैनिकों को याद करते हुए तय करनी होगी मेरे प्यारे देशवासीों पिछले कुछ महनों से पूरे देश ने एक जूठ होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है उसने अनेक आशंकाओं को गलत साबित कर दिया है आज हमारे देश में रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहतर है साथ ही हमारे देश में कोरोना से मुर्त्य दर्भी दुनिया के जादातर देशों से काफी कम है निश्चित रुप से एक भी व्यक्ति को खोना दुखत है लेकिन भारत अपने लाखों देश वाच्चों का जीवन बचाने में सफल भी रहा है लेकिन साथियों कोरोना का खत्रा टला नहीं है कई स्थानों पर यह तेजी से फैल रहा है हमें बहुत ही जादा सतरक रहने की जरूरत है हमें यह इध्यान रखना है कि कोरोना अब भी उतना ही घातक है जितना शुरू में था इसलिए हमें पूरी सावधानी बरतनी है चहरे पर मास्क लगाना या गमचे का उप्योग करना दोगज की दुरी लगाता अरहाथ धोना कहीं पर भी थूंकना नहीं साव सफाई का पूरा ध्यान रखना यही हमारे हत्यार हैं जो हमें कोरोना से बचा सकते हैं कभी कभी हमें मास्क से तकलीफ होती हैं और मन करता हैं कि चहरे पर से मास्क हटा दे बाचित करना शुरू करते हैं जब मास्क की जरुरत होती है जादा उसी समय मास्क हटा देते हैं ऐसे समय मैं आप से आगर करूँगा जब भी आपको मास्क के कारण परेशानी फिल होती हो मन करता हो उतार देना है तो पल भर के लिए उन डॉक्टर्स का स्मरण कीजिए उन नर्सों का स्मरण कीजिए हमारे उन कॉरोना वारियर्स का स्मरण कीजिए अब देखिए वो मास्क पहन करके गंटों तक लगातार हम सब के जीवन को बचाने के लिए जुटे रहते हैं आठ आठ दस दस गंटे तक मास पहने रखते हैं क्या उनको तकलिब नहीं होती होगी थोड़ा सा उनका स्मर्ण कीजिए आपको भी लगेगा कि हमें एक नागरिक के नाते इसमें जराबी कोता ही न बरतनी है न किसी को बरतने देनी है एक तरफ हमें कोरोना के खिलाब लड़ाई को पूरी सजगता और सतर्कता के साथ लड़ना है तो दूसरी ओर कठोर महनत से व्यवसाय, नोकरी, पढ़ाई जो भी कर्तब भी हम निभाते हैं, उसमें गति लानी है, उसको भी नई उंचाई पर ले जाना है साथियों, कोरोना काल में तो हमारे ग्रामिन ख्षेत्रों ने पूरे देश को दिशा दिखाई है गावों से स्थानिय नागरिकों के ग्राम पंचायतों के अनेक अच्छे प्रयास लगाता सामने आ रहे हैं जम्मू में एक ग्राम, त्रेवा ग्राम पंचायत है वहाँ की सरपंच हैं बलबीर कौर जी मुझे बताया गया कि बलबीर कौर जी ने अपनी पंचायत में 30 बेड का एक कौरंटाइन सेंटर बनवाया पंचायत आने वाले रास्तों पर पानी की भवस्ता की लोगों को हाथ दोने में कोई दिक्कत ना हो इसका इंतजाम करवाया इतना ही नहीं ये बलबीर कौर जी खुद अपने कंदे पर स्प्रेपम टांक कर वॉलेंटेर्स के साथ मिलकर पूरी पंचायत में आसपार के छेत्र में सैनिटाइजेशन का काम भी करती है ऐसी ही एक और कश्मीरी महला सरपंच है गांदरवल के चोंटली वार की जैतुना बेगम जैतुना बेगम जी ने तै किया कि उनकी पंचायत कौरोना के खिलाब जंग लड़ेगी और कमाय के लिए अउसर भी पैदा करेगी उन्होंने पूरे इलाके में फ्री मास्क बाटे, फ्री राशन बाटा, साथ ही उन्होंने लोगों को फसलों के बीच और सेव के पौधे भी दिये ताकि लोगों को खेती में, बागवानी में दिक्कत ना आए साथियों कश्मीर से एक और प्रेज़क घटना है यहां अनंतनाग में मिन्सिपल प्रेसिडेंट है स्रीमान महमद इकबाल उन्हें अपने इलाके में सैनिटाइजेशन के लिए स्प्रेयर की जरूरत थी उन्होंने जानकारी जुटाई तो पता चला कि मशीन दूसरे सहर से लानी पड़ेगी और किमत भी होगी छे लाक रूपी है तो स्रीमान इकबाल जी ने खुद ही प्रयास करके अपने आप स्प्रेयर मशीन बना ली और वो भी केवल पचास हजार रूपीय में ऐसे कितने ही और उदारण हैं पुरे देश में कौने कौने में ऐसी कई प्रेयर घटनाएं रोज सामने आती हैं ये सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं चुनोती आई लेकिन लोगों ने उतनी ही ताकत से उसका सामना भी किया मेरे पैरे देशवासियों सही एप्रोच से सकारादमक एप्रोच से हमेशा आपदा को अउसर में विपत्ति को विकास में बदलने में बहुत मदद मिलती हैं अब यह हम कोरोना के समय भी देख रहे हैं कि कैसे हमारे देश के युवाओं महलाओं ने अपने टालेंट और स्कील के दम पर कुछ नए प्रयोक शुरू किया है बिहार में कई वुमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप्स ने मदवनी पेंटिंग वाले मास बनाना शुरू किया है और देखते ही देखते यह खुब पपलिर हो गया है यह मदवनी मास एक तरह से अपनी परंपरा का प्रचार तो करते ही हैं लोगों को स्वास्त के साथ रोजगारी भी दे रहे हैं आप जानते ही हैं नौर्थ इस्ट में बैंबू यानि बांस कितनी बड़ी बात्रा में होता है अब इसी बांस से त्रिपुरा, मनिपूर, असम के कारिगरों ने हाई क्वालिटी की पानी की बातल और टिफिन बॉक्स बनाना शुरू किया है बांबू से आप अगर इनकी क्वालिटी देखेंगे तो भरोसा नहीं होगा कि बांस की बॉतले भी इतनी शांदार हो सकती हैं और फिर ये बॉतले इको फ्रेंडली भी हैं इन्हें जब बनाते हैं तो बांस को पहले नीम और दूसरे आउस्वदिय पौंदों के साथ उबाला जाता है इससे इनमें आउस्वदिय गून भी आते हैं छोटे छोटे स्थानिय प्रोडक्ट से कैसे बड़ी सफ़लता मिलती है इसका एक उधारन जार्खन से भी मिलता ह जार्खन के विशुनपूर में इन दिनों तिस से जादा समू मिल करके लेमन ग्रास की खेती कर रहे हैं लेमन ग्रास चार महिनों में तयार हो जाती है और उसका तेल बाजार में अच्छे दामों में बिकता है इसकी आजकल काफी मांग भी है मैं देश के दो इलाकों के बा और अपने अपने तरीके से भारत को आत्मनिर भर बनाने के लिए कुछ हट करके काम कर रहे हैं एक है लदाख और दूसरा है कच्छ लेह और लदाख का नाम सामने आते ही खुबसुरत वादियां और उचे उचे पहड़ों के द्रश्य हमारे सामने आ जाते हैं ताजी हवा के जोंके मसूस होने लगते हैं वही कच्छ का जिक्र होते ही रेगिस्तान दूर दूर तक रेगिस्तान कहीं पैड पौधा भी नजर ना आए इस सब हमारे सामने आ जाता है लदाख में एक विशिष्ट फल होता है जिसका नाम चूली या एप्रिकोट यानि खुबानी है यह फ़सल इस खेत्र की एकोनामी को बदलने की ख्षमता रखती है परतो अपसोस की बात यह है कि सप्लाई चेन मौसम की मार जैसे अनेक चुनवतियों से यह जूचता रहता है इसकी कम से कम बरबादी हो इसके लिए आजकाल एक नए इनोविशन का इस्तिमाल सुरू जिसका नाम है सोलार एप्रिकोट ड्रायर एंड स्पेस हीटर यह खुबानी और दुसरे अन्य फलों यह सब्जियों को जरुवत के अनुसार सुखा सकता है और वो भी हाईजिनिक तरीके से पहले जब खुबानी को खेतों के पास सुखाते थे तो इससे बरबादी तो होत ही थी साथ ही दूल और बारिस के पानी की वजह से फलों की क्वालिटी भी प्रभावित होती थी दूसरी और आजकल कच में किसान ड्रेगन फुर्ट्स की खेती के लिए सरानिय प्रयास कर रहे हैं बहुत से लोग जब सुनते हैं तो नहां अस्षर होता है कच और ड्रेगन फुर्ट्स लेकिन महां आज कई किसान इस कारियों में जूटे हैं फल की गुणवत्ता और कम जमिन में ज़्यादा उत्पात को लेकर काफी इनोवेशन की जा रहे हैं मुझे बताया गया है कि ड्रेगन फुर्ट्स की लोग प्रित्या लगातार बढ़ रही है विशेश कर नास्ते में इस्तमाल काफी बढ़ा है कचके किसानों का संकल्प है कि देश को ड्रेगन फुर्ट्स का आयात न करना पड़े है यही तो आत्म दिरभरता की बात है साथियों जब हम कुछ नया करने का सोचते हैं इनोवेटिव सोचते हैं तो ऐसे काम भी संभव हो जाते हैं जिनकी आम तोर पर कोई कलपणा नहीं करता हैं जैसे कि बिहार के कुछ युवाओं को ही लीजिए पहले सामाने नोकरी करते थे एक दिन उन्होंने ताय किया कि वो मोती यहने पल्स की खेती करेंगे उनके एक शेत्र में लोगों के इस बारे में बहुत पता नहीं था लेक ये स्वयम तो इससे काफी कमाई करी रहे हैं उन्होंने मुझफरपूर, बेगु सराय और पत्ना में अन्य राज्यों से लोटे प्रवासी मद्दूरों को इसकी ट्रेनी देनी भी शुरू कर दी हैं कितने ही लोगों के लिए इससे आत्म निर्भरता के रास्ते खुल गए साथियों अभी कुछ दिन बाद रक्षा बंधन का पावन परवा आ रहा है मैं इन दिनों देख रहा हूं कि कई लोग और संस्ताएं इस बार रक्षा बंधन को अलग तरीके से मनाने का अभियान चला रहे हैं कई लोग इसे वोकल फोर लोकल से भी जोड रहे हैं और बात हमारे परव हमारे समाज के हमारे घर के पास ही किसी व्यक्ति का व्यापार बढ़े उसका भी परव खुशाल हो तब परव का आनन कुछ और ही हो जाता है सभी देश वाशों को रक्षा बंधन की बहुत बहुत शुब कामना है साथियों साथ अगस को नेशनल हैंडूम डे हैं भारत का हैंडूम हमारा हैंडिक्राप अपने आप में सैंक्रों वरसों का घरों में इत्यास समेटे हुए हैं हम सभी का प्रयास होना चाहिए कि न सिर्फ भारतिय हैंडूम और हैंडिक्राप का जादा से जादा उप्योग करें बल्कि इसके बारे में हमें जादा से जादा लोगों को बताना भी चाहिए भारत का हेंडूम और हेंडिकाप कितना रीच है, इसमें कितनी विवीदता है ये दुनिया जीतना जादा जानेगी, उतना ही हमारे लोकल कारीगरों और बुनकरों को लाप होगा साथियों, विशेशकर मेरे यूआ साथियों, हमारा देश बदल रहा है कैसे बदल रहा है, कितनी तेजी से बदल रहा है, कैसे कैसे क्षेत्रों में बदल रहा है, एक सकारात्मक सोच के साथ अगर निगार डाले, तो हम खुद अचमबित रह जाएंगे, एक समय था, जब खेल कुछ से लेकर के, अन्य सेक्टर्स में अधिकतर लोग, या तो बड़ बड़े शहरों से होते थे, या बड़े बड़े परिवार से, या फिर नामी, गिरामी, स्कूल यार कॉलेज से होते थे, अब देश बदल रहा है, गावों से, छोटे सहरों से, सामान ये परिवार से, हमारे युवां आगे आ रहे हैं, सफलता के नए सिखर चुम रहे हैं, ये लोग संकटों के बीच भी नए नए सपने संजोते हुए आगे बढ़ रहे हैं कुछ ऐसा ही हमें अभी हाली में जो बॉर्ड एक्जाम्स के रिजल्ट आए उसमें भी दिखता है आज मन की बात में हम कुछ ऐसे ही प्रतिवाशाली बेटे बेटियों से बात करते हैं ऐसी ही एक प्रतिवाशाली बेटी है कृतिका नांदल कृतिका जी हरियाना में पानी पत्से है इतने अच्छे प्रणाम के लिए आपको बहुत बहुत बधाई और आपको तो इन दिनों टेलिफोन लेते लेते भी आप ठग गई होगी इतने सारे लोगों के फोन आते होंगे जी सर और जो लोग बधाई देते हैं वो भी गर्व मैसूस करते होंगे आपको जानते हैं आपको कैसा लग रहा है सर बहुत अच्छा लग रहा है पेरेंस को प्राउड फिल कराके खुद को भी इतना प्राउड फिल हो रहा है अच्छा ये बताईए कि आपके सबसे बड़ी प्रेरना कौन है सर मेरी मम्मी है सबसे बड़ी प्रेर ना तो मेरी वाँ अचा आप मम्मी से क्या सीख रही है सर उन्होंने अपनी जिंदगी में इतनी मुश्किले देखे फिर भी वो इतनी बॉल्ड और इतनी स्ट्रोंग है सर उन्हें देख देख कर देख कि इतनी प्रेř ना मिलते कि मैं विवने की तरह बनूँ मा कितने पड़ी लिखी हैं? सर बीए किया है उन्होंने बीए किया हुआ है? जी सर तो मा आपो सिखाती भी होगी? जी सर सिखाती हैं दुनियादारी के बारे में हर बात बताती है आचा बेटा आप आगे क्या करना चाहती है अरवा आगे देखिए डॉक्टर बनना आसान काम नहीं है जी सर डिक्री तो प्राप्त कर लेगी को कि आप बड़ी टेजस भी हो बेटा लेकिन डॉक्टर का जीवन जो है वो समाज के लिए बहुत समर्पित होता है उसको कभी रात को चेन से सो भी नहीं सकता है कभी भी प्रेस्टन का फोन आ जाता है एस्पताल से फोन आ जाता है उसको दोड़ना पड़ता है प्रकार से 24 by 7 365 days डॉक्टर की जिन्दगी लोगों की सेवा में लगी रहती है और खत्रा भी रहता है क्योंकि कभी पता नहीं आजकल के जिस्पकार की बिवारिया है तो डॉक्टर के सामने भी बहुत बड़ा संकट रहता है जी सर अजा कृतिका भर्याना तो खेल कुद में पुरहंदुस्तान के लिए हमेशा ही प्रेना देने वारा राजज रहा है आज जी सर तो आप भी तो कुछ खेल कुद में भाग लेती है क्या कुछ खेल कुद पसंद है क्या आपको सर बासकेट बोल खेलते थे स्कूल में ते जब अच्छा आपके उचाई कितनी है ज्यादा है उचाई नहीं सर पांच दो की है अच्छा तो फिर तुमारे खेल में पसंद करते हैं सर वो तो बस पैशन है खेल लेते हैं अच्छा अच्छा चलिए कुर्तिका जी आपके माता जी को मेरी तरब से प्रणाम कहिए उन्होंने आपको इस प्रकार के योग्य बनाया आपके जीवन को बनाया आपके माता जी को प्रणाम और आपको बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत शुब कामनाई धन्यवाद सर आईए अब हम चलते हैं केरला आरना कुलंब, केरला के नवजवान से बाख करेंगे Hello Hello Sir, Namaskar So Vinayak, congratulations Thank you Sir Shabash Vinayak, Shabash How is the Josh? Hi Sir Do you play any sport? Badminton Badminton Yes In a school or you had any chance to take a training? No, in school we have already get some training from our teachers So that's and we get opportunity to participate outside Wow From the school itself How many states you have visited? I have visited only Kerala and Tamil Nadu Only Kerala and Tamil Nadu Yes So would you like to visit Delhi? Yes Sir, now I am applying to Delhi University for my higher studies Wow, so you are coming to Delhi? Yes Sir Tell me, do you have any message for fellow students Who will give board exams in future? Hard work and proper time utilization So the perfect time management Yes Sir So Vinayak, I would love to know your hobbies First of all, badminton And then reading So are you active on social media? No, we are not allowed to use any electronic items or gadgets in the school So you are lucky Yes Sir Well, Vinayak congratulations again and wish you all the best Thank you Sir Thank you Sir Thank you Sir सिर्फ मैं ही हूँ, मेरा भाई वो थोड़ा सा इतने सरार्थी है, मुझे लेकर बहुत खुश रहता है अच्छा अच्छा, आप जो पढ़ रहे थे, तो उस्मान आपका पसंदिदा विशे क्या था? Mathematics अरे वा, तो Mathematics में क्या रूची रहती थी, कैसे हुआ, किस टीचर ने आपको प्रेड़ीद किया? जी, हमारे एक सब्जेक्ट टीचर, रजस्टर, उन्होंने मुझे प्रेड़ा दी और वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, और Mathematics सुरूर से ही मेरा अच्छा रहा है, और वो कासी इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट भी है तो जितना ज़ादा करते हैं, उतना ज़ादा इंट्रेस्ट आता है, तो इसलिए मेरा फैबरेट सब्जेक्ट आपको मालूम है, एक ओनलाइन वेदिक Mathematics के क्लासेश चलते हैं? ये सर कभी ट्राइ किया है इसका? नहीं सर, अभी नहीं किया आप देखिए, बहुत सारे आपके दोस्तों को लगेगा, जैसे आप जादूगर है, क्योंकि कॉम्प्यूटर की स्पीड से आप गिंती कर सकते हैं, वेदिक Mathematics की बहुत सरल टेक्निक्स हैं, और आजकल वो ऑनलाइन पर भी अवेलेबल होते हैं, जी सर अजय उस्मान, आप खाली समय में क्या करते हैं, खाली समय में सर, कुछ न कुछ लिखता रहता हूँ, मैं मुझे लिखने में बहुत इंट्रेस्ट आता है, अरे वा, मतलब आप Mathematics में रूची लेते हैं, लिटरेचर में भी रूची लेते हैं, येस सर, क्या लिखते हैं, क अरे वा, कॉलेज की पढ़ाई करने के लिए आगे का क्या प्लान बना रहे हैं, सर, मेरा जी मेंस का फर्स्ट अटाइम्ट इलियर हो चुका है, और अब मैं सेप्टेंबर के लिए, सेकंड अटाइम्ट में अब बैठूंगा, मेरा में एम है कि, मैं पहले IIT से बैचलर डि अच्छा, चलिए, उश्मान मेरी तरफ से बहुत शूपकामनाएं हैं, और आपका भाई शरारती हैं, तो आपका समय भी अच्छा जाता होगा, और आपके माताजी प्रताजी को भी मेरी तरफ से प्रणाम कहिए, उन्होंने आपको इस प्रकार से अवसर दिया, आपका होस प्रेस आती हैं, बहुत बहुत अच्छा फाइदा होता है लिखने से, तो बहुत बहुत बदाई मेरी तरफ से, आइए चलिए फिर एकदम से नीचे साउथ में चले जाते हैं, तमिलारू, नामकल से बेटी कनिगा से बात करेंगे, और कनिगा की बात तो बहुत ही इंस्प आज करता है तो अच्छिए से, अच्छिए से, बहुत ऑनी आज की बात घ्या रहन चले, एटी कर च्छोप अरेंगे, तम्ट अच्छिण प्या बात्वाट प्र मा इंस्पिर इंस्पर से, जुत हैं और हूँत थे फिर जाता हैं, तो ग्रता है च्छिए से, युत हैंगे 485 or 486, like that I thought, sir. And now? 490. So, what is the reaction of your family members and your teachers? They were so happy and they were so proud, sir. Which one is your favorite subject? Mathematics. Oh, and what are your future plans? I am going to become a doctor, if possible, in AFMC, sir. And your family members are also in a medical profession or somewhere else? Oh, sir, my father is a driver, but my sister is studying at MBBS, sir. Arwa! So, first of all, I will do the pranam to your father, who is taking a lot of care of your sister and yourself. It's a great service he is doing. Yes, sir. And it's an inspiration for all. Yes, sir. So, my congratulations to you, your sister and your father and your family. Thank you, sir. Sathiyo, aise aur bhi kitne yuva dost hai. Kathin parishtitiyo me bhi, jinn ke honsle ki, jinn ki sifrta ki ki kahaniyah, hamei prerit kerti hai. Mera man tha, ki jyadha se jyadha yuva sathiyo se baat karne ka moka mire, lekin, samayki bhi kuchh mariyadaya rheti hai. Mä sabhi yuva sathiyo ko, yaha agra karunga, ki woha apni kahaniy, apni jubani, jyo dhesh ko prerit kar sakayin, woha hum sab ke sath jarur saja karayin. Mere pijaray dhesvasiyo, sath samandar par, bharat se hajari ho mil dhu, ek chhota sa dhesh hai, jis ka nám hai, surinam. Bharat ke surinam ke sath, bhaut hii kariibhi samandh hai. Sol sal se bhi jyadha samayi pahalye, bharat se log bhaan gaya, aur usse hii apna ghar bana liya. Aaj čohthi, pánch vhi pidhi, voha par hai. Aaj surinam me, eek čohtha hii sehidig log, bharatiyya mulke hai. Kya aap jantate hai? Voha ki aam bhaashau mein se eek, sarnaami bhi, bhojpuri ki hii eek boli hai. In saanskrutik samandhau ko lhe kar, ham bharatiyya, kaafi garm mehsus kertate hai. Hali mein, Shri Chandraika Prasad Santokhi, Surinam ke nye rashpati benhe hai. Vih bharat ke mitra hai, aur unhohne seal 2018 mein, Aayojit, Person of Union Origin, PIO, parliamentary conference mein bhi, hissha liya tha. Shri Chandraika Prasad Santokhi ji nene, Shepat ki shuruwaat, Veed mantrho ke saak ki, Vih sanskrut meh boli, unhohne veedo ka uleg kiya, aur, Om Shanti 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 ke saab, Aapni shepat purni kari, Aapne hath meh ved lhe kar, Vih boloe, Mähen chandhi ka prasad Santokhi, aur, Aagye unhohne, Shepat meh kya ka ha, unhohne nene, Veed ka hii eek mantr, ka ucharaan kiya, unhohne ka, Om agne vratapate vratam chari shami, Tach ke yam tan meh radhya taam, Idem aham nutat, Sattya mupaymi, Yarni, He agne, Sankalv ke devita, Mähen ek prathiyya kar raha huu, Mujhe iske liye, Shakti aur samaar te pradhan karay, Mujhe asattya se dure rhenne, Aar sattya ki aur jane ka, Aashirwaat pradhan karay, Satch meh, Yeh hum sabhi ke liye, Gauravahanwit honne wali baat hai, Mähen, Shri chandhi ka prasad Santokhi ko, Badhai deta hou, Aar aapne raashti ki sewa karne ke liye, 130 karo'de bharatiyo ki orse, Unheh shubkaamnayi deta hou, Märe pjyaray dheish vahasiyo, Ise samaay, Bharis ka mausam bhi hai, Pichlì bár bhi, Mähenne aapse ka haa tha, Ki vrsaat mein, Gantki aur unse honne wali bhi maariyo ka khatrha bharja ta hai, Aspataanom mein bhi dhu bhi bharja ta hai, Is liye, Aap saap safai pere bharoot jyadha dhyan dhe, Immunity bharhane wali, Chieze, Aarvidik ka'dha, Vagir leate rhen, Korona sangraman ke samaay mein, Hame anye bhi maariyo se dure rhen, Hamei aspataan ke chakran na lagane pade, Iska pura khiaal rakhna hooga, Sathiyo, Bariis ke mausam mein, Deshka ek bada hissah, Bari se bhi juj raha hai, Bihar, Asam jyese rajao ke, Kai kshetrho mein, To bari ne kaafi muskile padea ki hui hai, Yarni ye ek tarp korona hai, To dousri tarp, Ye ek or chunauti hai, Aisem mein, Sabhi sarkar hai, NDRF ki team mein, Raja ki aapda niyantran team mein, Swem se vhi saunstha hai, Sab eek saad milkar jyutte hui hai, Har tarz se, Rahat aur bachau ke kama kar raha hai, Is aapda se prabhaabit, Sabhi lokoon ke saad, Pura dèš khađa hai, Sathiyo, Aagli baar jab hum man ki baat mein milenge, Uske pahle hii, Pundra agas bhi aane waala hai, Is baar pundra agas bhi, Alag parishtitiyo mein hooga, Korona maha mahari ki, Is aapda ke biech hooga, Mera, Aapne yuvao se, Sabhi dèš vahaswya se anurodh hai, Khi hum, Swatantrata adivas par, Maha mahari se aajhadi ka sankal pale, Aatma nirbhar bharat ka sankal pale, Kuch naya sikhne aur sikhane ka sankal pale, Aapne karthaviyo ke palan ka sankal pale, Hemaara dèš, Aajjji suncha hai par hai, Woh kai aeasi mahan vibhutiyo ki tupasya ki wajah se hai, Jinnohne raashtra nirman ke liye, Aapna jeevan samarpit kar diya, Unhi mahan vibhutiyo mein se eek hai, Lokman ya thilak, Eek agas 2020 ko, Lokman ya thilak ji ki, Somvi punditrisi hai, Lokman ya thilak ji ka jeevan, Hum sabhi ke liye, Bahut badai prerina hai, Hum sabhi ko, Bahut kuch sikhaata hai, Aagli baar jem hum milenge, Tau phir dheer saari batae karenge, Milkar kuch naya sikhaenge, Aagli ka sikhaenge, Aagli ka sikhaa karenge, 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 Sabhi dheishvatsiyo ko, Aagli ka sikhaa karenge, Aagli ka sikhaa karenge, Aagli ka sikhaa karenge, Aagli ka sikhaa karenge, झाल झाल